सर्दियों का मौसम अपने साथ कई बिमारियां लेकर आता है डाक्टर और हैल एक्सपर्ट का कहना है कि मौसमी फल खाने से हर तरह की बिमारियों से बचा जा सकता है ऐसा ही एक मौसमी फल है आवला, सरदियों में आवला खाना सरीर के लिए बहुत ही फायदे मंद होता है आये जानते हैं कि क्या फायदे होते हैं और आखिर इस मौसम में आवला खाने के सला क्यों दी जाती है विटामिन C से भरपूर आवला खाने की सबसे पहली वजह यह है कि इसमें खुब मात्रा में विटामिन C होता है 100 ग्राम आवले में संत्रे की तुलना में 10 से 30 गुना अधिव विटामिन C होता है हर दिन आवला खाने से दिल की विमारी से बचा जा सकता है आवले में पाया जाने वाला विटामिन C, एथलेरोस्क्लोरोसिस जैसी बिमारी से बचाता है इम्यून सिस्टम के लिए फायदे मंद सरदियों का मौसम इम्यून सिस्टम के लिए काफी कठिन होता है आवला में पाया जाने वाला विटामिन्स, कोल्ड और वायरस से लड़ने के लिए इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है जिससे सरीर इन बिमारियों से बचा रहता है मुँ के छाले को करे दूर अगर आपके मुँ में अक्सर छाले हो जाते हैं तो आवले से बहतर इलाज कुछ नहीं हो सकता गर्म पाने में आवले का जूस मिला कर इसे हर दिन पिए आपको कुछ दिनों में ही असर दिखने लगेगा और बार बार छाले होना बंद हो जाएंगे हर दिन कच्छा आवला खाएं या इसका जूस पीने से दात और मसूडे मजबूत होते हैं इसके अलावा ये सासों की दूरगंद भी दूर करते हैं बलड सुगर को करे कंट्रोल आवले में क्रोमियम नाम का तत्व पया जाता है जो बलड सुगर को कंट्रोल करने में काफी व्योगी होता है दाबटीज के मरिजों के लिए आवला बहतरीन फल है हालाकि आवले में बहुत सारा फाइवर होता है इसलिए इसे बहुत ज्यादा मात्रा में नहीं खाना चाहिए ज्यादा फाइवर खाएने से इरिटेबल बावेल सिंड्रोम की समस्या हो सकती है मुहासों की समस्या दूर करता है आवले में खून को साफ करने के गुड़ होते हैं इसी वज़े से मुहासों की समस्या दूर हो जाती है और तवचा बेदाग चमकदार बन जाता है आवले में पाया जाने वाला बिटामिन C इसकी इनको हाइड्रेट रखता है और त्वाचा की सूजन को कम करता है ये त्वाचा की खराव मुझ की कोशिकाओं में नई जान डालता है रूसी और सफेद बालों की समस्या करे दूर हर दिन आवला हैर क्लीजर से मसाज करने से रूसी की समस्याइं दूर हो जाती है और बालों में चमक आ जाती है अगर आपके बाल रुखे हो या समय से पहले सफेद हो रहे हो तो आवले का तेल बालों में लगाए आपकी सारी समस्याई दूर हो जाएंगी यदि हजान करी आपको अच्छी लगी तो लाइक सुब्क्राइब जरूर करें